कॉंग्रिस के नेता राहूल गांधी के एक बयान पर सियासी घमासांद शुरू हो चुका है जिसमें उन्होंने बीजेपी और आरेसेस पर हमला बोला था एक दिन पहले महिला कॉंग्रिस के स्थापना दिवस के कारिक्टर में राहूल ने BJP और RSS को महिला विरोधी बताया राहूल ने पूचा कि आखर RSS और BJP ने किसी महिला को देश का प्रधान मंत्री क्यों नहीं बनाया तो राहूल गांधी के बयान पर शुरू हो चुका है सियासी गमसान इस सब के बीच आपको बता देевой जले ता वो भी राहूल गांधी को घे रहे हैं तो सवाल उठाएं देवेंद पर नवीस ने भी आपको ये भी बता दें कि एक दिन पहले महिला कॉंग्रिस का स्थापना दिवसकारिक्रम था राहूल गांधी ने बीजेपी आरेसेस को महिला विरोधी करा दिया कि बीजेपी के लोग कहते हैं कि वो हिंदू पाटी है कि बीजेपी के आरेसेस के लोग हिंदू पाटी वो अपने आपको हिंदू पाटी कहते हैं और पूरे देश में लक्ष्मी और दुर्गा पर आकरमन करते हैं जहां ये जाते हैं कहीं लक्ष्मी को मारते हैं कहीं दुर्गा को मारते हैं और इस वक्त हमारे साथ राकेश सिन्हा फोन लाइन पर जुड़ गए हैं राकेश निराजी राहूल गांधी के इस बयान पर आपका फास्ट रियाक्शन क्या होगा देखे राहूल गांधी वैचारी के उसे निरक्षर वेक्ती हैं उनको यह पता ही नहीं है कि हिंदू होने का ताथपर जी क्या होता है वो देश को बताएं राम सितु जो हमारा ध्रोहर है जो भगवान राम के दिहास से हिंदू इधास से जुरा हो उसको तोरना क्या हिंदू भूमी में के आंदूनों का विरोध करना राम मंदिर के परती कोई समथा नहीं ब्याद करना क्या हिंदू होना होता है राहूल गांधी देश को यह भी बताएं कि राम मंदिर के निर्मान में इसके पूरे देश और दुनिया का सेंटिमेंट जुरा हुआ है हिंदू का उस कि पिश्टी को लेकर बैयान कि पिष्ले दिन जीस्ती को लेकर उन्होंने माधुर्गा का जिक्र किया था और आप इसी तरीके से हिंदू देवी देवताओं को लेकर वह यह पूछ रहे हैं आपसे कि महिला प्रधानमंत्री कोई क्यों नहीं है क्यों इस तरह के बयान उनकी तरफ से दिये जा रहे हैं? जो सत्ता से बाहर रहकर चट्पटा रहे हैं? सत्ता प्राप्त करने के लिए कभी दोकलम के मामने में कीन के साथ ठरे हो जाते हैं? कभी हिंदू धर्म के का अफमान करते हैं? जिए लगता है रहुल गांधी कॉंग्रेस की पूरी राजिती को स्वैम ध्ष्ट करने में लगे हुए हिंदू के बीच जो अलोक्रियता कॉंग्रेस की बनती जा रही है उसका एक मात्रा कारण रहुल गांधी है? शुक्रिया, शुक्रिया राकेश सिन्हा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए बीजेपी नेता राकेश सिन्हा जो हमारे साथ जुड़े थे लेकिन इस सब के बीच आपको बता दे बीजेपी के और नेताओं की तरफ से भी इसको लेकर रेक्शन सामने आ रहा है बीजेपी को मारते हो कहीं लक्षमी को मारती हो और सीधे तोर पर हिंदू के नाम पर आप दलाली करते हो तेके राहूल गांदी जी ने जिस प्रकार के शब्दों का और जिन वाक्यों का प्रयोग किया है कहीं न कहीं हिंदू धर्म का घोर अपमान किया है यह पहली बार नहीं किया है र और कुछ हफ्तों से हम देख रहे हैं बार-बार मा दुर्गा, मा सरस्वती और मा लक्ष्मी को राजनीती में लाने का भरसर प्रयास राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी कर रहे हैं। लाब होता है राजनीतिक दिश्टिकोन से, अपीजमेंट की राजनीती करने का प्रयास करते हैं, मगर इस देश में ये चलने वाला नहीं है। देश की जनता सब देख रही है, जवाब देखें। है कि कॉंग्रेस ना देश की संस्कृति से जादा उसको लगाओ है और ना ही उनको कोई संसकार आते हैं। तो कि राहूल गांधी जी जिस तरह के बयान दे रहे हैं उन्हें ये नहीं पता है कि भारती जनता पार्टी की सरकार में महिला सवचक्तिकरार, महिला गरिमा, महिला सम्मान इसको लेकर आजनी मोदी जी ने ग्यारा-ग्यारा महिलाओं को देश का नितित्त दिया है अपनी कैबिनेट में। पूरे देश को कि अगर आप बलतकारियों के साथ खड़े हैं तो आप हिंदू किस तरह से हैं। जी इस एंग जी एंग değनिए आप हुआ हैं।